अगर आप बैंक में खाता नहीं खुलवाना चाहते हैं या बैंक आपसे बहुत दूर है और Post office आपके नज़दीक है तो Post office के खाते के अंदर सरकार का पैसा यानी कि नरेगा का पैसा, गैस की सब्सिडी, किसान सम्मान निधि पैसा या जो भी DBT से पैसा आता है उसको आप प्राप्त कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे प्रोसेस होता है और कैसे आपको फॉर्म भरना है और फॉर्म आपको कहां से मिलेगा। नमस्कार, आप देख रहे हैं Postal Dost. तो सबसे पहले आपको अपने Post office के अंदर POSB यानी कि बचत खाता खुलवाना है। यह खाता पाँच सौ रुपये से खुलता है। उसके बाद में आपको DBT का फॉर्म डाउनलोड करना है। ये इस प्रकार का फॉर्म आपको मिलेगा। उसके बाद में इस फॉर्म को आपको भरना है और अपने Post office के अंदर इसको सबमिट करना है। जब Post office में आप दे देंगे तो वहां पे DBT mapping हो जाएगी और पंद्रह दिन के अंदर ही आपका जो भी DBT का पैसा होगा वह पैसा इसके अंदर आना शुरू हो जाएगा। फिर आपको बैंक अकाउंट ओपन करने की जरूरत भी यहाँ पर नहीं पड़ेगी। यदि आपका किसी बैंक में पहले से DBT यानी कि सरकारी पैसा आ रहा है तो आप उसको POSB के अंदर चेंज भी करवा सकते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले चैनल को Subscribe जरूर करें और हमारी ऐप Postal Dost को डाउनलोड करें, जिससे Post office की सारे काम आपके बहुत ईजी हो जाएंगे। तो चलिए बात करते हैं कि DBT के फॉर्म को कैसे भरना है। तो ये इस प्रकार का एक फॉर्म होता है जिसके अंदर सबसे पहले आपको तारीख लगानी है जिस दिन आप फॉर्म सबमिट कर रहे हैं। उसके बाद में Post office का नाम लिखना है, जगह का नाम लिखना है। उसके बाद में जो आपका अकाउंट नंबर है जिसके अंदर आप DBT प्राप्त करना चाहते हैं वह अकाउंट नंबर लिखना है। उस अकाउंट के अंदर आपका क्या नाम है वह नाम आपका लिखना है। उसके बाद में वापस से आपको यहाँ पर अपना अकाउंट नंबर लिखना है और उसके बाद में कौन सी ब्रांच के अंदर आपका वो खाता है यानी कि कौन से Post office में वो खाता है वह उसका नाम लिखना है और उसके बाद में सबसे नीचे आपको सिग्नेचर करना है। हमारी app Postal Dost play store पर अवेलेबल है, वहां से आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। वैसे लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। उसके बाद में जब आप DBT को रिसीव करना चाहते हैं, DBT आप Post office के खाते में लाना चाहते हैं, तो चारों में से आपको सबसे पहला जो ऑप्शन है उसके अंदर अपना खाता नंबर लिखना है, उसके ऊपर टिक करना है और वह बाकी इसके अलावा आपको किसी भी ऑप्शन को छेड़ने की यहाँ पर जरूरत नहीं है। उसके बाद में आपको your faithfully के नीचे आपको अपने सिग्नेचर करना है, नाम, फादर्स नेम, अकाउंट नंबर, आपका एड्रेस और आपका मोबाइल नंबर यहाँ पर डालना है और उसके बाद में वापस से आपको सिग्नेचर करना है। तो इस प्रकार से एक पेज का फॉर्म है जिसको आपको कंप्लीट भर के उसके साथ में आधार कार्ड की कॉपी आपको लगाना है और Post office के अंदर जमा करवा देना है। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करें, चैनल को Subscribe करें। DBT form को डाउनलोड करने का लिंक आपको वीडियो के नीचे और पहले कमेंट के अंदर मिल जाएगा। Thanks for watching. नमस्कार।